इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म कोशिश करनी चाहिए. जरूरत पढ़ने पर आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए. कोशिश करें कि कोई भी खुराक न छूटे, अगर आप ऐसा करते हैं तो यह कम प्रभावी हो जाएगा. यह दवा आम तोर पर बहुत ज्यादा फाय देमंद है, इससे कम अधिक साइड इफेक्ट भी नहीं है. हालांकि, इसके कारण कुछ लोगों को ओल्टी, पेट दर्द, मिचली आना और अपच की समस्या हो सकती है. अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होते हैं या स्थिती अधिक खराब हो जाती है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. आपका डॉक्टर लक्षनों की रोक्थाम या इन्हे कम करने के तरीके बता सकता है. यह दवा व्यापक रूप से निर्धारित और सुरक्षित मानी जाती है लेकिन सभी के लिए उप्योप नहीं है. अगर आपको किड्नी की समस्या, अस्थमा, ब्लड डिसॉर्डर या बहुत अधिक शराब पीते हैं, तो इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. साथ ही, यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप सुरक्षित हैं, आपके द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने इस दवा को लेते हुए शराब पीने से बचना सबसे बہتर है इबरगेसिक औरल सस्पेंशन औरंज एक आम दर्द निवारक है जो दर्द को कम करने और दर्द का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह मस्तिष्क में उन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉप करता है ज यह दवा बहुत अधिक इस्तिमाल की जाती है और अगर इसे सही खुराक में लिया जाए, तो इसके बहुत कम साइड इफेक्ट्स होते हैं। अधिक तम फायदे के लिए इसे डॉक्टर के बताए दिशानिरदेश के अनुसार ही लें। जरूरत से ज़्यादा खुराक या लंबे समय तक इसका सेवन ना करें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। आमतोर पर आपको सबसे कम पॉववा वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही धंग से असर करें। बुखार का इलाज इबगेसिक ओरल सस्पेंशन औरंज का इस्तेमाल उच्चत आपमांद बुखार को कम करने के लिए भी किया जाता है। यह कुछ कैमिकल मैसेंजर्स को रिलीज होने से रोपता है जो बुखार का कारण बनते हैं। यह अकेले या किसी अन्य दवा के साथ लिए जा सकता है। आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए। इबगेसिक ओरल सस्पेंशन के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्थ हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं। इबगेसिक औरल सस्पेंशन औरंज को भूजन के साथ लेना बहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।